नमस्ते फ्रेंड्स, हम आज बात कर रहे हैं एक point-of-care डिवाइस जो हीमोग्लोबिन इलेक्ट्रोफोरेसिस किया जा सकता है इस डिवाइस में। जो हीमोग्लोबिन इलेक्ट्रोफोरेसिस डॉक्टर लोग प्रेस्क्राइब करता है और बहुत सारा लैब उसको नहीं कर पाता है क्योंकि इसका जो बड़ा मशीन है वो बहुत महंगा है। तो अभी हम लोग आज बात करेंगे ऐसे ही एक point-of-care डिवाइस के बारे में और टेस्टिंग प्रोसीड्योर दिखाएंगे। अभी स्क्रीन में आपको दिखाई दे रहा है, हम लोग एक haemoglobin variant patient testing point-of-care device में कर रहा है। इसमें पहले हम लोग पेशेंट का आईडी डाल रहा है, उसके बाद पेशेंट का एज, जेंडर, लोकेशन, एड्रेस ये सब डाल रहा है। और मशीन में अभी आपको देखिए पेशेंट कन्फर्म करना है, कौन अभी हमको क्या क्या चाहिए उसमें मशीन में चार चीज़ चाहिए, मार्कर फ्लूइड, बफर, कार्ट्रिज और स्टैम्पेड। उसके साथ साथ बाहर में हमको चाहिए माइक्रोसेंट्रीफ्यूज ट्यूब, टिप्स, पिपेट और एक स्लाइड। तो उससे हम लोग क्या करेंगे, दो माइक्रोसेंट्रीफ्यूज ट्यूब में हम लोग थोड़ा मार्कर फ्लूइड निकाल लेंगे और फाइव हंड्रेड माइक्रोलीटर के आसपास बफर निकालेंगे मार्कर फ्लूइड में। उसके बाद हम लोग एक पिपेट से फोर्टी माइक्रोलीटर मार्कर फ्लूइड एक दोबारा एक दूसरा डिवाइस में हम लोग दूसरा एलिकॉट में हम लोग डाल लेंगे डाल लेंगे। उसके बाद ट्वेंटी माइक्रोलीटर ब्लड दे के मशीन में स्टार्ट कर देंगे। मशीन इसके लिए ट्वेंटी सेकेंड्स का टाइम लेगा जो ब्लड मिक्स करने के लिए। जब हम लोग अभी ब्लड दे के हमें स्टार्ट कर देंगे, अभी दे दिया, अभी स्टार्ट कर दे। ट्वेंटी सेकेंड्स हमको ब्लड को मिक्स करना है, उसके बाद ब्लड को रख देना है थोड़ा टाइम के लिए, ट्वेंटी सेकेंड्स ख़त्म होने के बाद। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, जो कार्ट्रिज है उसको टिप पिपेट को फिफ्टी माइक्रोलीटर कर लेंगे और हम लोग कार्ट्रिज को निकालेंगे। कार्ट्रिज को हम लोग फोर्टी फिफ्टी माइक्रोलीटर बफर लेके कार्ट्रिज को फोर्टी फाइव डिग्री एंगल में हम पेपर को जो कार्ट्रिज का अंदर का जो पेपर है जो इसको हम लोग ब्लॉट करेंगे और पूरा ब्लॉट होने से हवा के अच्छा से देखेंगे। ब्लॉट होने के बाद हम लोग जो उसका स्टैंड है, स्टैंड में एक मिनट तक मशीन में टाइमर देके एक मिनट तक पूरा वेट करेंगे। इसमें आपका क्या होगा, सही से ब्लॉट होना ज़रूरी है पेपर, और अच्छा से ब्लॉट होगा तो आपका रिपोर्ट में कोई गड़बड़ी नहीं होगा। अगर ब्लॉटिंग में प्रॉब्लम होगा तो थोड़ा बहुत रिपोर्ट में प्रॉब्लम आपका कुछ एरर आ सकता है, रिपोर्ट एरर दिखा सकता है। तो इसलिए ब्लॉटिंग करना अच्छा से करना ज़रूरी है। फोर्टी फाइव डिग्री एंगल में आपका एक मिनट समय वेट करना है। एक मिनट के बाद आपको उसको कार्ट्रिज जो जहाँ में हम स्टे जिस स्टैंड में हम लोग उसको खड़ा करके रखा है उसका अंदर का स्टेप में हम लोग नेक्स्ट हमको अभी दे रहा है, हम लोग कार्ट्रिज को सीधा कर दिया, उसके बाद उसको कवर कर दिया वही स्टैंड से। अभी हम लोग स्टैम्प पे निकल ट्वेंटी फाइव किलोमीटर ब्लड एक होल जो मिक्सिंग ब्लड जो मार्कर के साथ मिक्स किया था, एक स्टैम्प दे दे दिया और स्टैम्प पे स्टैम्पर से हम लोग उसको कार्ट्रिज में स्टैम्प कर देंगे। स्टैम्प कर देने से अच्छा से आपको स्टैम्प करना है, तो इधर उधर नहीं जाना है, जैसे हम लोग दिखा रहे हैं सिस्टम में जो दिखा रहा है, और पाँच सेकंड तक प्रेस करेंगे और पाँच सेकंड तक प्रेस करने के बाद हम लोग कार्ट्रिज और इसको निकाल देंगे, स्टैम्प को निकाल देंगे। निकालने के बाद दूसरा साइड में, अपोजिट साइड में पूरा जहाँ जिस साइड में हम लोग स्टैम्प किया था उस अपोजिट साइड में ट्वेंटी टू हंड्रेड माइक्रोलीटर हम लोग बफर देंगे। टू हंड्रेड माइक्रोलीटर बफर दो होल है, दोनों साइड में हम लोग टू हंड्रेड माइक्रोलीटर बफर देंगे। बफर देने के बाद आ, मशीन में आपको देखिए, मशीन में वीडियो में बफर देने के लिए बोल रहा है टू हंड्रेड माइक्रोलीटर। आपका आप जब मशीन खरीदेगा उसमें भी आपको ये दिखाई देगा, आपको ऑटोमेटिक आपको दिखाई देगा जो आपको क्या देख रहा है। अभी हम लोग मशीन में बैठा दिया तो अभी हम लोग स्टार्ट कर देंगे। स्टार्ट करते ही मशीन का, मशीन में आपको दिखा है एक ब्लू कलर दिखा रहा है जो हम लोग ब्लू स्टैम्प मार्कर ब्लू के साथ किया था, लेकिन थोड़ा थोड़ा देर बाद ये ब्लू कलर आपको आगे बढ़ता हुआ दिखाई देगा। मतलब आपको तब तक आपको ये मानना पड़ेगा जो आपका टेस्टिंग का प्रोसीड्योर सही चल रहा है। और मशीन में पूरा आठ मिनट लेगा। आठ मिनट के बाद मशीन आपको ऑटो इंटरप्रिटेशन करके देगा, ऑटो इंटरप्रेट करेगा आपको। आपको इसमें और, और मतलब आ, कुछ करना नहीं है, सिर्फ आपको रिपोर्ट के लिए वेट करना है। देखिए अभी हम लोग जो मशीन में बैठे था, मशीन में ये ब्लू कलर आगे बढ़ना शुरू हो गया और हम लोग जो ब्लड दिया था ब्लड का भी डिस्प्ले में देखना शुरू हो गया। अभी ऐसे आठ मिनट के लिए ऐसे आपका ये रन होता रहेगा। ये मशीन ख़ास तौर से आपको thalassemia screening, sickle cell screening जो गांव-गांव में जाके हम लोग का आ, कर सकता है। और ये मशीन का एक ख़ास बात है कि वो उसका टेम्परेचर का कोई ये नहीं है। हम लोग लगभग 45 डिग्री टेम्परेचर में भी इसको टेस्टिंग डिवाइस में हम लोग चला सकता है और कोई भी फील्ड में, क्योंकि एक बार हंड्रेड चार्ज हो गया तो मशीन आठ घंटा तक बैकअप देता है। एक बार हंड्रेड चार्ज होने के बाद मशीन आठ घंटा तक बैकअप देता है, इसलिए हम लोग आसानी है कहीं कैंप में जाके या कहीं फील्ड में जाके स्क्रीनिंग करके पेशेंट को आइडेंटिफाई कर सकता है कि हम लोग ये थैलासीमिया पेशेंट है या ई ट्रेट है, ई डिजीज़ है, जिसका जो ज़रूरी है उसका हिसाब से आप पेशेंट को स्क्रीनिंग करके ला सकता है। अगर कोई हॉस्पिटल या मीडियोकर लैब लिया है तो हॉस्पिटल मीडियोकर हॉस्पिटल लैब लिया है तो उसका भी आइडेंटिफाई करे पेशेंट को। अगर कोई डॉक्टर का अगर डाउट है और ये टेस्ट किया, देख करने के बाद देखिए आपको डिजीज आ गया, ट्रेट आ गया, तो डॉक्टर ऑटोमेटिकली डिसीजन लेके उसका हिसाब से ट्रीटमेंट शुरू कर सकता है। हाँ, ये आप लोग एज ए स्क्रीनिंग मशीन या स्क्रीनिंग टेस्ट पर कंसीडर कर सकते हैं। स्क्रीनिंग में क्या होगा, आपको इमीडिएट एक इंस्टेंट रिजल्ट मिल जाएगा। बाद में आप लोग अगर कन्फर्मेटरी कर सकते हैं, करना चाहते हैं या क्लिनिशियन कन्फर्मेटरी ज़रूरत होता है क्लिनिशियन को, या क्लिनिशियन के ऊपर डिपेंड करेगा, तो आप लोग कैपिलरी इलेक्ट्रोफोरेसिस या एच पी एल सी टेक्निक में आप लोग आराम से मतलब कर सकते हो। किन लोग लेकिन एडमिट पेशेंट इमीडिएट जो बड़ा सिटीज़ में से सौ किलोमीटर दूर है, डेढ़ सौ किलोमीटर दूर है, इमीडिएट ट्रीटमेंट आने के लिए मुश्किल है, या आप लोग आउटसोर्स करते हो, वो लोग वो, वो, वो सब लैब के लिए ये मशीन बहुत ही बढ़िया और फ़ायदेमंद है, क्योंकि इसमें मशीन का कॉस्टिंग भी ज़्यादा नहीं है और पर टेस्ट कॉस्ट भी आपका कम आएगा। सो आप आउटसोर्स करने से पहले, सो आप लोग जब आउटसोर्स करेंगे, आउटसोर्स करने से पहले आपको इमीडिएट इसका फ़ायदा क्या है, आपको पेशेंट को इमीडिएट एक ट्रीटमेंट का ये मिल जाएगा। और उसके बाद अगर आपको क्लिनिशियन बोलता है नहीं मुझे H P L C technique चाहिए, तो आप लोग H P L C technique में जा सकते हैं। लेकिन ये H P L C technique नहीं है, ये P S C T based gel electrophoresis techniques है। ये मैनुअल टेक्निक जो एक समय होता हुआ था, आजकल भी है जगह जगह में, तो उसको थोड़ा अपग्रेड करके मशीन में डाला हुआ है। तो यही आप लोग आसानी से और बहुत ही जल्द कोई भी टेक्नीशियन आपका जिसको पिपेटिंग करना आता है वो कर सकता है, आराम से वो लोग करके पेशेंट को रिपोर्ट दे सकता है। देने के पेशेंट, अगर पेशेंट का ट्रीटमेंट उस जगह में ही ठीक हो, एक दिन में ही सब कुछ हो गया, तो पेशेंट भी अच्छा, पेशेंट को भी सेटिस्फाई होगा जहाँ हम लोग एक सब कुछ टेस्ट डॉक्टर को दिखा के आ गया, किस प्रॉब्लम है नहीं है। तो ये मशीन इसके आप लोग के लिए हॉस्पिटल हो, आप लोग क्लिनिक हो, मीडियोकर लैब हो, आप लोग ये मशीन को आसानी से यूज़ कर सकते हो। अगर ये वीडियो देख के आपको अच्छा लगा तो आप लोग प्लीज़ कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अगर ये मशीन का ज़रूरत है आपके पास, आपका क्वेरी है, तो आप इन्फॉर्मेशन के लिए डायरेक्ट कंपनी हिमेक्स हेल्थ को साथ कांटेक्ट कर सकता है, क्योंकि हिमेक्स हेल्थ India में इसको मार्केटिंग कर सकता है। और नॉर्थ ईस्ट के लिए ज्योति फार्मास्यूटिकल्स में भी आप लोग कांटेक्ट कर सकता है, या कमेंट में आप लोग इसको डाल सकता है, कमेंट में आप लोग इसको कमेंट में क्वेरी डाल सकता है। तो अभी रिपोर्ट आ गया स्क्रीन में। तो thank you for
Thanks for watching and please subscribe the channel.